हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन बनाने में बहुत ही आसान है। इस डिज़ाइन को आप जेंट्स, लेडीज़ और बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको तेरह के मल्टीपल फंदे लेकर आठ फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके किसी भी प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। तेरह के मल्टीपल देखिए, आप इसमें तेरह फंदे गिन लीजिए, फिर से तेरह, बार बार तेरह तेरह यानी थर्टीन थर्टीन फंदे गिनते जाइए और लास्ट में आपके आठ यानी एट फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और सिर्फ चार सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। बॉर्डर के बाद अगर किसी प्रोजेक्ट पर आपको फंदे बढ़ाने हो तो आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, सीधी साइड से ये डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो आप अपनी स्वेटर का कोई भी बॉर्डर बनाइए, बॉर्डर के बाद जो फंदे बढ़ाने हैं वो उल्टी साइड से बढ़ाकर सीधी साइड से डिज़ाइन शुरू कीजिए। अब जो डिज़ाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई, वही पहली सिलाई मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। डिज़ाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं थर्टी फोर यानी चौंतीस फंदे, तेरह के मल्टीपल करके और आठ फंदे इसमें एक्स्ट्रा। अब यहाँ से हमारे डिजाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड है, इसे आप ध्यान से देखिए पहली सिलाई बॉर्डर के बाद आप कैसे बनाओगे। पहला फंदा इसका एज स्टिच है, इसे आप उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। अब यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो जाएगा। एज स्टिच के बाद दो फंदे उल्टे, देखिए एक और ये दो। अब हम धागा पीछे करेंगे, यहाँ पर हमारा ये दो फंदे का डिजाइन है। तो पहले फंदे को छोड़कर दूसरे फंदे में हम देखिए आगे की साइड से ऐसे सिलाई डाल लेंगे, इस फंदे को हम ऐसे सीधा बुन देंगे। फिर ये जो फर्स्ट वाला फंदा है इसमें आगे से सिलाई डाल लेंगे, इसको सीधा बुनेंगे। तो दोनों फंदे बुने गए। अब इन दोनों को हम सिलाई से उतार देंगे, यानी सेकंड फंदा हमने पहले सीधा बनाया है और फर्स्ट वाला हमने बाद में सीधा बनाया। अब धागा अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे, अब धागे को पीछे करेंगे और ये देखिए तीन फंदे पर यहाँ डिजाइन बनाना। तो पहले फंदे को छोड़कर ये जो नेक्स्ट वाला यानी तीन के बीच वाला फंदा हम ऐसे लेंगे, इस पहले को उतार कर बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे और इस फंदे को पलट के इनके आगे कर देंगे। धागा पीछे की तरफ रहे। तीन फंदे अगर आप ये टाइट लगे तो थोड़ा सा लूज कर लीजिए। फिर बैक साइड से तीनों फंदे में सिलाई डालकर तीन में से एक फंदा आप सीधा बनाइए और इसे हल्का सा लूज रखिए।
इस तरह से सिलाई के ऊपर लपेट कर आप एक जाली बनाइए तो ये हमारा दूसरा फंदा हो गया है। इन्हीं तीन फंदों में बैक साइड से सिलाई डालेंगे और एक बार और हम फंदा सीधा बुन देंगे। तो देखिए तीन में से हमने तीन फंदे बना लिए और इन तीनों को अब सिलाई से उतार देंगे। अब एक फंदा हम ये सीधा बुन देंगे। अब इन तीन फंदों पर हमें डिजाइन बनाना है। तो देखिए इस फंदे को छोड़कर अब ये वाला जो फंदा है इसको हम लेंगे, इसे उतारेंगे, बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे, इसे पलट के हम सबसे आगे कर देंगे। तीन फंदे टाइट हों तो हल्का सा लूज कीजिए, बैक साइड से सिलाई डालकर तीन में से एक फंदा आप सीधा बनाइए, इस फंदे को हल्का सा लूज रखिए। सिलाई के ऊपर लपेट कर एक जाली बना दीजिए तो दूसरा फंदा हो गया। फिर से इन्हीं तीन फंदों में बैक साइड से सिलाई डाल लेंगे और एक फंदा हम और सीधा बना देंगे और तीनों को सिलाई से उतार देंगे। अब ये देखिए एडजस्टीज के बाद यहाँ से यहाँ तक हमारा तेरह फंदे का डिजाइन बनता है। इसी डिजाइन को हमें आगे बार बार रिपीट करते जाना है। तो धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे उल्टे बनाएंगे। देखिए एक और ये दो। अब हम धागे को पीछे करेंगे और इन दो फंदे पर डिजाइन बनाना है। तो पहले फंदे को बाद में सीधा बुनना है, दूसरे को पहले। तो दूसरे फंदे में आगे की साइड से ऐसे सिलाई डालेंगे, इसे हम सीधा बुन लेंगे। अब ये जो पहले वाला है इसमें भी आगे से सिलाई डालेंगे, इस फंदे को सीधा बुनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, तो ये छह फंदे का डिजाइन हो गया। अब हम सात फंदे वाला बनाएंगे। तो धागा पीछे कर लेंगे, एक दो और ये तीन। तो इन तीनों के जो बीच वाला फंदा है इसमें सिलाई डालेंगे, पहले को उतार कर बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे, इसको पलट के सबसे आगे कर देंगे। अब इन तीन फंदों को आप हल्का सा लूज कीजिए और बैक साइड से तीन फंदे में से एक फंदा सीधा बनाइए। सिलाई के ऊपर धागे को ऐसे लपेट कर जाली बना दीजिए। फिर से इन्हीं तीन फंदों में बैक साइड से सिलाई डालेंगे, एक फंदा और हम सीधा बनाएंगे। तो ये हमारे तीन में से तीन फंदे हो गए और इसे सिलाई से उतार देंगे। ये थोड़े से लूज होने चाहिए आपके फंदे। फिर एक फंदा हम सीधा बनाएंगे। अब इन तीन फंदों पर डिजाइन बनेगा। तो इसको छोड़कर ये जो बीच वाला है इसको ऐसे लेंगे, पहले को उतार कर बैक साइड की सिलाई पर इसे पलट के सबसे आगे कर देंगे। अब इन तीन फंदों में बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन में से एक फंदा हम सीधा बनाएंगे। इस तरह से लपेट कर एक जाली डाल देंगे। फिर से बैक साइड से तीन फंदों में सिलाई डाल के एक फंदा हम और सीधा बनाएंगे। तो तीन में से तीन फंदे हो गए। अब तीनों को उतार देंगे।
जितने भी फंदे हों, यही तेरह तेरह फंदे का डिजाइन बनाते जाइए। लास्ट में आपके होंगे सात फंदे। देखिए, दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे पर डिजाइन बनेगा। पहले को छोड़कर दूसरे फंदे में आगे से सिलाई डाल लेंगे और इसे सीधा बुनेंगे। फिर ऐसे कर लेंगे और फर्स्ट वाले में आगे से सिलाई डाल लेंगे, इसको सीधा बुनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। फिर दो फंदे उल्टे। अब ये हमारा एज स्टिच है, इसे उल्टा बनाइए या सीधा बनाइए। तो पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई। दूसरी सिलाई उल्टी साइड पर, जो फंदे इधर उल्टे बनाए वो इधर सीधे, जो इधर सीधे बने वो इधर उल्टे। तो दूसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिए, सिर्फ आपको एक बार ही देखना होगा, उसके बाद सीधे उल्टे आपको नज़र आने शुरू हो जाएंगे। तो पहला फंदा एज स्टिच, अब हम धागा पीछे करेंगे, यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो रहा है। दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे और दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और यहाँ पर हम सात फंदे उल्टे बनाएंगे। देखिए, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, छः, सात। यहाँ हमारा ये एज स्टिच के बाद तेरह फंदे का डिजाइन बना है, दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे और सात उल्टे। इसी को बार बार रिपीट करना है। तो देखिए, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे और दो फंदे सीधे, फिर सात फंदे उल्टे। ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। तो बार बार आप यही तेरह तेरह फंदे का डिजाइन बनाते जाइए। लास्ट में सात फंदे हैं, ये दो सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे। अब ये हमारा एज स्टिच है, इसे आप उल्टा या सीधा कैसे भी बना लीजिए। तो दो सिलाइयाँ हमारे डिजाइन की कंप्लीट हो गई। तीसरी सिलाई है और सीधी साइड है। तीसरी सिलाई को अब आप ध्यान से देखिए कैसे बनानी है। पहला फंदा एज स्टिच है, उतारिए या उल्टा बनाइए, यहाँ से हमारा डिजाइन बनेगा। एज स्टिच के बाद दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, ये दो फंदे पर डिजाइन बनेगा। बिल्कुल सेम तरीके से बनेगा हर बार सीधी साइड पर। पहले को छोड़कर दूसरे फंदे में आगे से सिलाई डालेंगे, इसे सीधा बुन देंगे। फिर फर्स्ट वाले में आगे से सिलाई डालकर इसको सीधा बुनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे की तरफ कर लीजिए और यहाँ पर आप दो फंदे अब सीधे बनाइए, एक और ये दो। अब जो डिज़ाइन बनेगा वो इन तीन फंदों पर बनेगा। तो इस एक को छोड़कर बीच वाले को ऐसे लेंगे, एक को उतार कर बैक साइड की सिलाई पर ले लेंगे और बीच वाले को पलट के सबसे आगे डाल देंगे। अब बैक साइड से तीन फंदे में से एक फंदा सीधा बुनेंगे, ऐसे लपेट कर एक जाली बना देंगे, फिर से बैक साइड से सिलाई डालेंगे और एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। हल्के से लूज फंदे रखिए और तीनों को उतार दीजिए। अब यहाँ पर आपके दो फंदे सीधे आएँगे। देखिए एक और ये दो। एडजस्ट स्टिच के बाद यहाँ से यहाँ तक हमारा तेरह फंदे का एक डिजाइन बन गया। यही डिजाइन आपने बार बार रिपीट करना है। तो दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे पर डिजाइन बनेगा। पहले को छोड़कर आगे से दूसरे फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर फर्स्ट वाले में आगे से सिलाई डालेंगे, सीधा बुनेंगे और दोनों को उतार देंगे। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। अब ये जो सात फंदे वाला डिजाइन है इसमें से दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, इस बीच के तीन फंदों पर डिजाइन बनेगा। तो पहले को छोड़कर बीच वाले में सिलाई डालेंगे, फर्स्ट वाले को बैक साइड की सिलाई पर कर देंगे और इसे पलटकर सबसे आगे डाल देंगे। अब ये थोड़े से अगर टाइट लगे तो हल्का लूज कर लीजिए, नहीं तो फिर बैक साइड से सिलाई डालकर तीन में से एक फंदा सीधा बनाइए, एक बार लपेट दीजिए, जाली आ जाएगी। फिर से तीन फंदों में बैक साइड से सिलाई डालेंगे और एक फंदा हम सीधा बुन देंगे। तो तीन में से तीन हो गए, इनको सिलाई से उतार देंगे। अब ये दो फंदे यहाँ सीधे, तो यहाँ पर सेकंड बार का हमारा तेरह फंदे का डिजाइन कंप्लीट हो गया। यही डिजाइन बार बार रिपीट करते जाना है। लास्ट में दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे पर डिजाइन बनेगा। तो पहले तो हम दूसरे वाले फंदे को आगे से सिलाई डालकर सीधा बुनेंगे, फिर फर्स्ट वाले में आगे से सिलाई डालकर इसको सीधा बुनेंगे और दोनों को उतार देंगे। अब ये लास्ट वाले तीनों फंदे मैं उल्टे बुन लेती हूँ। तो यहाँ पर हमारे डिजाइन की तीन सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई, चौथी सिलाई है और उल्टी साइड है। तो देखिए पहला फंदा एज स्टिच, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ और ये दो फंदे उल्टे। यानी आपको जो फंदे जैसे दिखाई दे वैसे ही आपने बनाने हैं। तो दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे और अब ये सात फंदे उल्टे। बहुत ही आसान डिजाइन है और बनने के बाद इसकी जो लुक आती है वो बहुत ही सुंदर आती है। किसी भी प्रोजेक्ट पर डालिए, किसी भी तरह की ऊन में, किसी भी तरह के कलर में आप इसे बना सकती हैं। सिलाई आपको जो लेनी है वो अपनी ऊन के अनुसार लेनी है। मोटी पतली आप देख लीजिए, जैसी भी आपकी ऊन होगी उसी हिसाब से आपको अपनी सिलाई यूज करनी है। मेरी ये ओसवाल कंपनी की पारसमनी वूल है और इसमें मैंने 10 नंबर की सिलाई यूज की है।
तो चौथी सिलाई उल्टी साइड से आपको जो फंदे जैसे दिख रहे हैं ऐसे करते हुए आपने कंप्लीट करना है, सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा। ये देखिएगा, फोर्थ सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई। चार सिलाइयों का ये डिज़ाइन है, चार सिलाइयों में डिज़ाइन ओवर हो गया है। अब आप इन्हीं चार चार सिलाइयों को बार बार रिपीट कीजिए और ये शानदार डिज़ाइन अपना बना लीजिए। अगर डिज़ाइन को रिपीट करने में कोई दिक्कत आती है तो वीडियो को बैक कीजिए और बैक करके पहली सिलाई से इसके ऊपर बुनना शुरू कर दीजिए, तो आपकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर न्यू जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.